सब्सक्राइब कीजिए SKN Edutech channel को और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट एजुकेशन और टेक्नोलॉजी से वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, मेरा नाम है सुरेश। आज की वीडियो में मैं आपको डिटेल में दिखाने वाला हूं कि अगर आपने JKSSB panchayat account assistant का फॉर्म भरा है या आपने क्लास 4th का फॉर्म भरा है, आपकी पेमेंट आपके बैंक से डिडक्ट हो गई है, बट आपको ना तो पेमेंट रिसिप्ट मिली है ना आपको एप्लीकेशन नंबर मिला है। मैं आज की वीडियो में आपको डिटेल में दिखाने वाला हूँ कि किस प्रकार हम अपनी पेमेंट को क्लियर कर सकते हैं, कैसे हम अपनी रिक्वेस्ट डाल के इमीडिएटली उसी समय अपनी पेमेंट को क्लियर कैसे कर सकते हैं। तो आप मेरे वीडियो के अंत तक बने रहिए ताकि आप पूरा प्रोसेस को समझ सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपने अपने फ़ोन से किसी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद सर्च बार में टाइप करना है jkssb.nic.in। जैसे आप टाइप करोगे आपने सर्च कर देनी है, आपके सामने jkssb.nic.in की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगी। उसके बाद आपने लेफ्ट साइड पे आना है जहां से आपने अप्लाई किया था अपने फॉर्म को, जैसे कि आपने पंचायत अकाउंट असिस्टेंट के लिए किया था जहाँ क्लास 4th के लिए किया था, तो उसी लिंक पे आपने आना है। जैसे कि आप देख सकते हैं ये लिंक आपके सामने आ गया है। हम इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे सामने एक नया पेज ओपन हो चुका है, जहां पे आपने राइट साइड टॉप पे देखना है, यहाँ पे कैंडिडेट लॉगिन लिखा होगा, आपने सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे हमारे सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। वहाँ पे हमें अपनी ईमेल आईडी पासवर्ड डालना होगा, जो हमें फॉर्म भरते समय अपना अकाउंट क्रिएट किया था, तब हमने जो ईमेल और पासवर्ड सेट किया था, चाहे वो फॉर्म हमारा अकाउंट असिस्टेंट के लिए था या क्लास 4th के लिए था, तब हमने जो ईमेल और पासवर्ड क्रिएट किया था वही पासवर्ड और अपनी ईमेल हमें डालनी है। जहां पे हमें अपनी ईमेल आईडी, पासवर्ड और जहां पे आपने क्लिक करना है I am not a robot, जहां पे आपने क्लिक करके लॉगिन पे क्लिक कर लेना है। चलिए मैं अपनी ईमेल पासवर्ड डाल के लॉगिन पे क्लिक कर लेता हूं। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने लॉगिन कर लिया है और मेरे सामने एप्लीकेशन का स्टेटस जहां पे बताया जा रहा है, जहां पे डाउनलोड फॉर्म का भी ऑप्शन बताया जा रहा है। आपने लेफ्ट साइड अगर आप टॉप पे आओगे जहाँ पे एक मेन्यू का बटन है, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे हमारे सामने जहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस आ जाएंगे, जहाँ पे dashboard, my application, payment transaction, उसके बाद पेमेंट ग्रीवेंसेस। अगर आपकी पेमेंट कट चुकी है बट आपका एप्लीकेशन नंबर जनरेट नहीं हुआ है तो हम यहाँ से ग्रीवेंसेस भी डाल सकते हैं। मैं आपको वीडियो में ये भी दिखाऊंगा कि हमने ग्रीवेंसेस कैसे डालनी है और आपकी जो पेमेंट होगी वो एकदम ओके हो जाएगी। आपको दूसरी बार फॉर्म भरने की कोई ज़रूरत नहीं है, ना ही दूसरी बार आपने पेमेंट करनी है। तो यहाँ से my profile पर आप क्लिक करके अपना प्रोफाइल चेक कर सकते हो। चलिए सबसे पहले हम अपनी एप्लीकेशन का स्टेटस देखते हैं।
My application पे हम अगर क्लिक करेंगे तो जहाँ से हम अपनी my application पे क्लिक करने के बाद हमारे सामने जो पेज ओपन हो जाएगा, जहां पे बताया जा रहा है कि जो आपकी एप्लीकेशन है वो सक्सेसफुली सबमिटेड हो चुकी है, जहां से हम अपना जो सबमिटेड फॉर्म है उसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। जिस दिन को हमने अपना फॉर्म सबमिट करवाया था वो डेट भी जहाँ पे मेंशन हो जाएगी। अगर हम जहाँ पे डाउनलोड फॉर्म पे क्लिक करेंगे तो हमारा जो फॉर्म जो हम पहले डाउनलोड नहीं कर सके थे वो फिर से हम डाउनलोड भी कर सकते हैं, जहाँ से हम पेमेंट की रिसिप्ट को भी डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे दिखाया जा रहा है, जहाँ पे ऐसा आ जाएगा आपके सामने डाउनलोड पेमेंट रिसिप्ट। अगर मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो हम फिर से अपने फॉर्म जो हमने फिल किया हुआ है उसकी रिसिप्ट को डाउनलोड कर सकते हैं। उसके नीचे आप देखोगे जहाँ पे डाउनलोड अप्लाइड एप्लीकेशन फॉर्म, तो जैसा फॉर्म हमने यहाँ पे फिल किया हुआ है उसको भी हम जहाँ से क्या कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने उसको डाउनलोड कर लिया है और आपके सामने जो पेमेंट रिसिप्ट है वो यहाँ पे दिखाई जा रही है कि कितने टाइम पे हमने वो किया था। इसी प्रकार हम वहाँ से डाउनलोड अगर एप्लीकेशन फॉर्म पे अगर हम क्लिक करेंगे, जहाँ से हमारा जो फील्ड फॉर्म है चाहे जितनी बार मर्जी हम उसको जहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, बट सिंपली हमें लॉगिन करनी होगी। अब जिनकी पेमेंट फंसी हुई है, जिनको आज तक जो अपना फॉर्म या अपनी रिसिप्ट को डाउनलोड नहीं कर सके हैं, मैं उनका प्रोसेस भी आपको बताऊंगा, लाइव डेमो करके बताऊंगा। आप मेरे वीडियो के अंत जैसे कि आप देख सकते हैं हमने फॉर्म को भी डाउनलोड कर लिया है। जो फॉर्म हमने फिल किया था वो वाला फॉर्म भी हमारे सामने जहां पे आ गया है, वो हमारे मोबाइल या फ़ोन में सेव हो जाएगा। तो आपने देख लिया कि किस प्रकार हमारी पेमेंट अगर क्लियर नहीं होगी तब भी हम अपनी लॉगिन करके वहाँ से उसका स्टेटस चेक कर सकते हैं। अब हम एक ऐसी एग्जाम्पल लेंगे जिनकी पेमेंट तो कट चुकी है बट उनको पता ही नहीं है कि उनके फॉर्म का क्या हुआ क्या नहीं हुआ है। अगर हमें ग्रीवेंसेस डालनी होगी तो उसको कैसे डालना। अगर हम पेमेंट ट्रांजैक्शन पे क्लिक करेंगे तो जहां से बताया जाएगा कि हमारी पेमेंट सक्सेसफुल हुई है या नहीं हुई है, जहां से हम इस पे क्लिक करके हम अपनी जो पेमेंट की रिसिप्ट है उसको भी डाउनलोड कर सकते हैं। अगर हम फिर से मेन्यू पे क्लिक करेंगे तो जहां से आ जाता है पेमेंट ग्रीवेंसेस। अगर आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो जहां पे आपने अपनी ग्रीवेंसेस डालनी है, ग्रीवेंसेस में आपने क्या करना है, जहां पे सबसे पहले आपने प्लीज़ सेलेक्ट, यहाँ पे आपने क्या सेलेक्ट करना है, यहाँ पे बताना है कि payment deducted but application number not generated, इसको आपने यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। अब आपने दूसरे कॉलम में आपने क्या बताना है, जहाँ पे ड्रॉप डाउन मेनू को करके आपने ये बताना है कि आपने किस पोस्ट के लिए अप्लाई किया था और आपकी जो पेमेंट तो डिडक्ट हो गई, आपने दो बार डिडक्ट करवा दी बट आपका जो फॉर्म था और जो एप्लीकेशन थी वो जनरेट नहीं हुई। तो चलिए हम जहाँ पे क्लास 4th के लिए सेलेक्ट कर देते हैं और जहाँ पे हमें ये बताना होगा कि वो कौन सी डेट थी। हमें अपनी लॉगिन करके ही हम ये पता कर सकते हैं, अपनी ईमेल अपना पासवर्ड डाल के ही। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, जहाँ पे डालना है सिलेक्ट डेट ऑफ ट्रांजैक्शन, इसके ऊपर क्लिक करना है। तो जहाँ से आपने उस डेट को चूज़ कर लेना है जिस डेट को आपने पेमेंट की थी बट आपको उसकी रिसिप्ट नहीं आई थी, आपके बैंक से आपके अमाउंट डिडक्टेड हो चुका था। चलिए हम 2 तारीख को जहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं और जहाँ पे सेट कर देते हैं। फिर आपने यहाँ से क्या करना है, सबमिट ग्रीवेंसेस।
जब आप इसके ऊपर क्लिक करोगे, जैसे ही आप क्लिक करोगे उसी समय क्या होगा, आपकी जो पेमेंट होगी वो क्लियर हो जाएगी। आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा कि आप अपनी रिसिप्ट को भी डाउनलोड कर सकते हैं, आप अपने फॉर्म को भी डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो में हमने ये देख लिया है कि कितनी आसानी के साथ हम अपनी एप्लीकेशन को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, अपनी पेमेंट रिसिप्ट को डाउनलोड कैसे कर सकते हैं। अगर हमारी फ़ी बैंक से कट गई है बट यहाँ पे क्लियरेंस नहीं थी तो कैसे ग्रीवेंसेस सेल में रिक्वेस्ट डाल के इमीडिएटली अपनी फ़ी को क्लियर करवा सकते हैं और उसके बाद फिर से हम अपनी रिसिप्ट और फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर इसके बावजूद भी आपकी कोई क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट करके बताएं, मैं ज़रूर आपकी इसके ऊपर हेल्प करूंगा। आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रही होगी। अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, ताकि कोई भी इस मुश्किल घड़ी में वो परेशान ना हो क्योंकि उसकी फ़ी कट गई है बट उसको क्लियरेंस नहीं मिल रही है। तो आपने अपने लेवल पे भी इतनी हेल्प करनी है। Thank you for watching.